Hello everyone this is Adil Rashid और आप देख रहे हैं फटाफट क्लासेस। आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं CURRENT AFFAIRS। तो मैंने आपसे पहले ही बोला था कि आपको एट लीस्ट एट लीस्ट आपको पिछले सिक्स मंथ्स की CURRENT AFFAIRS पता होनी चाहिए अगर आप jkp के एग्जाम में, एग्जाम में क्या अपियर होने जा रहे हो, ठीक है। तो देखिए, पिछली बार भी मैंने थोड़ा सा स्टार्ट किया था, लेकिन वो उसका जो पैटर्न था, उसका जो फॉर्मेट था, वो किसी दूसरे एंगल से मैं पढ़ा रहा था। आज मैं आपको यहाँ पे question answer based CURRENT AFFAIRS पढ़ाऊंगा। तो इसी वक्त हमारा जो जनवरी 2021 का जो CURRENT AFFAIRS है ना, वो हमें इसी वक्त कंप्लीट नहीं होगी। इसके मैं पार्ट्स, इसके मैंने मतलब पार्ट्स बनाए। इस वक्त हम 50 question answer based CURRENT AFFAIRS के जो क्वेश्चन आंसर बेस्ड क्वेश्चन हैं वो हम कर देंगे, ठीक है। तो आप ध्यान रखना, इसकी पीडीएफ आपको नहीं मिलेगी, तो इसी वक्त लेक्चर को अच्छे से देखना, ठीक है। तो जितना मैं यहाँ पे आपको पढ़ाऊंगा ना, जितना मैं यहाँ पे आपको पढ़ाऊंगा, तो आप ये समझ के चलना कि ये मेरे लिए काफ़ी है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। तो फिर यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं, शाबाश। देखिए क्वेश्चन फर्स्ट है, who has been conferred with the Tansen Samman for 2020? 2020 का जो टेंसन सम्मान अवार्ड है वो किसको दिया गया है, ठीक है, वो किसको दिया गया? तो टेंसन सम्मान अवार्ड कौन सा अवार्ड होता है शाबाश, ये किस फील्ड में दिया जाता है? इसको म्यूजिक के फील्ड में दिया जाता है। किस फील्ड में शाबाश? इसको म्यूजिक के फील्ड में दिया जाता है। तो नीचे आप यहाँ पे और एक अवार्ड देखोगे, मान सिंह तोमार अवार्ड, उसको भी म्यूजिक के फील्ड में ही दिया जाता है। आ गया यहां तक समझ में? तो अब यहां पे टेंसन सम्मान अवार्ड जो है 2020 का, वो किसको मिला है? सतीश व्यास को मिला है। याद रखना, Satish Vyas has been conferred with the Tansen Samman for 2020। तो इसके बाद आप याद रखोगे मान सिंह तोमार अवार्ड किसको मिला है? मान सिंह तोमार अवार्ड किसको मिला है? भोपाल बेस्ड इंस्टीट्यूशन जिसका नाम है अभिनव काला प्रसाद। क्या? परिषद। अभिनव काला परिषद को मान सिंह तोमार अवार्ड मिला और सतीश व्यास को कौन सा अवार्ड मिला? तानसेन सम्मान अवार्ड 2020। नीचे आइए शाबाश, question number 2, name India's first indigenously designed and developed air dropped container. यानी कि इंडिया का फर्स्ट जो इंडिया ने खुद बनाया है, ठीक है, फर्स्ट इंडिजिनियस जो इंडिया ने खुद बनाया है, designed and developed air dropped container which was test trialled recently by Indian Navy and DRDO. तो ये जो एयर ड्रॉप्ड कंटेनर है इसका टेस्ट रिसेंटली किसने किया था शाबाश? देखो क्वेश्चंस में ही आपके बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, यहां पे आप देख सकते हो क्वेश्चंस में ही आपके बहुत सारे पॉइंट्स हैं। तो ये जो एयर ड्रॉप्ड कंटेनर इसका टेस्ट किसने किया था शाबाश? इंडियन नेवी ने किया था। और किसने किया था शाबाश? डीआरडीओ ने किया था। इंडियन नेवी और डीआरडीओ ने ये टेस्ट किया था। तो अब आपको ये बताना है कि ये जो एक सेकंड, एक ये जो एयर ड्रॉपर्ड कंटेनर है, हाँ ये जो एयर ड्रॉपर्ड कंटेनर है इसका नाम क्या है? शाबाश, जिसका टेस्ट नेवी और डीआरडीओ ने किया, उस एयर ड्रॉपर्ड कंटेनर का नाम क्या है? शयांक, ठीक है। शयांक एनजीबी हम लिखते हैं, क्या लिखते हैं शाबाश? शयांक एनजीबी आप याद रख सकते हो। तो शयांक एनजी का टेस्ट कहाँ पे हुआ? गोवा। गोवा का जो कोस्ट है, गोवा के कोस्ट पे इसका टेस्ट किसने किया? नेवी और डीआरडीओ ने, ठीक है। तो नीचे आइए शाबाश, हाँ ये नेवी का काम आएगी, ठीक है। ये जो शयांक है ना, शयांक जो है ना, शयांक नेवी को क-, मदद करेगी, ठीक है, टू डिटेक्ट देयर इनिमीज, ठीक है। जो वो सर्च ऑपरेशंस करते हैं ना, वहां पे शयांक उनके काम आएगी। तो नेक्स्ट देख लीजिए, government has extended the tenure of K Sivan. K Sivan का जो टेनवर है वो एक्सटेंड किया गया as the chairman of which organisation for a period of 1 year up to January 2022। तो के सिवान का जो, के सिवान जो है उसका जो टेनवर है, यानी कि उसकी जो सर्विस है वो एक साल के लिए बढ़ा दी गई है, ठीक है। उसका टेनवर एक साल के लिए बढ़ा दी गई है, ठीक है। यानी कि उसको रिटायर होना था कब? जनवरी 2021 में। अब लेकिन वो जनवरी, अब वो कब रिटायर होंगे? जनवरी 2022 में, ठीक है। तो के सिवान जो है वो किसका चेयरमैन है? के सिवान किसका चेयरमैन है प्रेजेंटली? वो किसका चेयरमैन है? याद रखना, he is chairman of ISRO, ठीक है। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का वो क्या है? शाबाश, चेयरमैन है। तो नीचे आइए, चौथा question, India's first pollinator park, India's first pollinator park has been developed in which state? India's first pollinator park, pollinator park आपको पता है किसको बोलते हैं? शाबाश, ये जो पॉलिनेटर पार्क होती है ना, यहाँ पे क्या किया जाता है, यहाँ पे वो प्लांट्स, मतलब उन प्लांट्स को ग्रो किया जाता है जो क्या करते हैं शाबाश, जो नेक्टर प्रोड्यूस करते हैं, नेक्टर, ठीक है। होनी बीज जो होते हैं ना, होनी बीज को नेक्टर प्रोड्यूस करती हैं। और दूसरी बात, जो पोलन ग्रेन्स प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है, जो पोलन ग्रेन्स प्रोड्यूस करती हैं वही प्लांट्स यहाँ पे उनको ही ग्रो किया जाता है, ठीक है, उन्हीं प्लांट्स को यहाँ पे ग्रो किया जाता है। तो इंडिया का जो फर्स्ट पॉलिनेटर पार्क है वो कहाँ पे बनाई गई है? शाबाश, वो उत्तराखंड में बनाई गई। कहाँ पे? शाबाश, उसको उत्तराखंड में सेटअप किया गया है। और याद रखना वो कहाँ पे है? नैनीताल। कहाँ पे है? नैनीताल में है, नैनीताल डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड, ठीक है, शाबाश। इसी वक्त पूरा लेक्चर देखना, ठीक है, क्योंकि अभी आपके फिर मैथ क्लास होगी, फिर फिर से CURRENT AFFAIRS की होगी, फिर केमिस्ट्री की होगी, फिर आपको बहुत सारे जो लेक्चर्स हैं ना ये स्किप होते हैं, आप बोलते हैं कि बाद में पढ़ेंगे, ये स्किप होते हैं। तो क्या है यहाँ पे, The technology innovation hub on autonomous navigation systems, जिसको आप तिहान भी बोलते हैं। तिहान का फुल फॉर्म क्या है? Technology innovation hub on autonomous navigation systems. जो तिहान है, तिहान जो है it is India's first test bed. ये इंडिया का क्या है? It's India's first test bed for autonomous navigation systems. Test bed पता है किसको बोलते हैं? मैंने आपको पिछली बार भी बोला था टेस्ट बेड हम किसको बोलते हैं। शाबाश, it is used for, it's used for testing the equipments, it is used for testing the equipments, है ना। It is used for testing the equipments of different machineries, specially aircrafts का जो इंजन वगैरह होता है ना, उसको टेस्ट करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? शाबाश, टेस्ट बेड का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है जो तिहान है, तिहान जो है it's India first test bed for autonomous, यानी कि for automatic navigation systems, it has been setup in which city. Tihan को किस सिटी में सेटअप किया गया है? शाबाश, जल्दी बताइए। इसका करेक्ट ऑप्शन है हैदराबाद। हैदराबाद में तिहान को सेटअप किया गया है, ठीक है। तो ये किसने सेटअप किया था? Union minister of education Ramesh Pokhriyal Nishank जो थे, ठीक है। इस वक्त प्रेजेंटली शायद ये हमारे एजुकेशन मिनिस्टर नहीं है, क्योंकि पिछली बार जब कैबिनेट चेंज हुई ना, जब मिनिस्टर्स मिनिस्ट्री जब चेंज हुई तो उस वक्त शायद उन्होंने रिजाइन किया था, या इसकी जो मिनिस्ट्री शायद चेंज हो चुकी थी, लेकिन प्रेजेंट ये एजुकेशन मिनिस्टर हमारे नहीं है। तो एक बात याद रखना, जो आपके कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं ना, प्रेजेंटली कौन कैबिनेट मिनिस्टर हैं, मिनिस्ट्री जो चेंज हुई थी, उसके लिए मैं आपको एक लेक्चर दूंगा, ठीक है, जरूर दूंगा, क्योंकि उस पर जरूर आपके एक या दो क्वेश्चंस आएंगे। आप ये मत सोचना कि सर शायद भूल गया, नहीं मैं भूल नहीं गया हूँ, मैं बिल्कुल मुझे याद है, मैं वो चीज़ भी आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाएगा तिहान जो है उसको किसने सेटअप किया था, उस वक्त आप ये नहीं बोलना कि सर उस वक्त रमेश पोखरियाल का नाम हमें नहीं लेना चाहिए, नहीं, उस वक्त तो एजुकेशन मिनिस्टर यही था ना, रमेश पोखरियाल निशांक, आपका आंसर यही होना चाहिए, ठीक है। तो ये हाँ, ये जो तिहान है ना, ये किनको मदद करेगी? ये ज़्यादातर, ये भी ज़्यादातर नेवी के जो है ना, नेवी और जो टेरेस्ट्रियल, सॉरी, जो टेरेस्ट्रियल और एयर फोर्स हैं, ठीक है, जो हमारे मतलब सोल्जर्स होते हैं ना, सोल्जर्स, सोल्जर्स और एयर फोर्स को ये काम आएगी ज़्यादा, ठीक है। ये वाला जो टेस्ट बेड है ना, ये ज़्यादातर एयर फोर्स और हमारे सोल्जर्स जो हमारे ग्राउंड के सोल्जर्स होते हैं उनको शाबाश काम आएगी। तो इंदिरा जोसेफ, इंदिरा जोसेफ विनियोर, इंदिरा जोसेफ विनियोर जो है ये कौन थे? इंदिरा जोसेफ विनियोर की रिसेंटली डेथ हुई थी, तो ये किस फील्ड से ताल्लुक रखते थे? ठीक है, याद रखना वो एक ब्रॉडकास्टर था। क्या था? वो एक ब्रॉडकास्टर था। कहाँ का था? शाबाश, केरला बेस्ड ब्रॉडकास्टर था। कहाँ का? शाबाश, केरला का, ठीक है, ब्रॉडकास्टर था, लेकिन कहाँ का था? यहाँ पे आप देख सकते हो केरला बेस्ड वेटरनेरियन वाज, ठीक है। वो एक, वो क्या था? शाबाश, वो एक ब्रॉडकास्टर था, ठीक है, रेडियो का ब्रॉडकास्टर था, ठीक। तो नीचे आइए शाबाश, Question number seven, who has been appointed as the new chairman of Steel Authority of India Limited, जिसको आप सेल भी बोलते हो। सेल का फुल फॉर्म क्या है? Steel Authority of India Limited. तो सेल का जो नया चेयरमैन है, नया जो चेयरमैन अपॉइंट किया गया है सेल का, उसका नाम क्या है? सिंपली याद रखोगे आप, सोमा मंडल। सोमा मंडल उसका नाम है। क्या? सोमा मंडल उसका नाम है, ठीक है। तो नीचे आइए, हाँ ये इस बात भी याद रखना साथ में, she is first ever women head of the body. वो पहली ऐसी वुमेन है जिसको सेल का चेयरमैन बना दिया गया है। She is first ever, याद रखना, she is first ever women head of this body, यानी कि she is first ever women head of the SAIL. शाबाश। देखिए PM Modi, PM Modi recently laid the foundation stone house projects, LHPS जिसको हम बोलते हैं, दैट इज शाबाश light house projects, LHPS light house projects, stone light house project जो है ये पीएम मोदी ने कितने स्टेटस में लॉन्च की? तो सबसे पहले लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स, ये जो, अ, प्रोजेक्ट है इसका काम क्या है? ये जो लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स है ना, स्टोन लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स, इसका काम क्या है शाबाश? ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करती हैं। क्या करती हैं? मॉडर्न टेक्नोलॉजी इस्तेमाल ये करती हैं। किसके लिए मॉडर्न टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करती हैं शाबाश? ये हाउसेस जो है ना, हाउसेस को स्ट्रांग करने के लिए, ठीक है, हाउसेस को स्ट्रांग करने के लिए और हाउसेस का जो कंस्ट्रक्शन है वो जल्दी, ठीक है, एक तो याद रखना आप, हाउसेस को स्ट्रांग बनाने के लिए यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है ना, उसका मकसद यही है कि जो हाउसेस हैं एक तो उनकी कंस्ट्रक्शन जल्दी होनी चाहिए, ठीक है, एक तो उनकी कंस्ट्रक्शन जल्दी होनी चाहिए और दूसरी बात उनके जो वॉल्स वगैरह है ना वो भी स्ट्रांग होने चाहिए, ठीक है। तो लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स का यही एम है। तो लाइट हाउस प्रोजेक्ट जो है पीएम मोदी ने कितने स्टेट्स में लॉन्च की है, तो याद रखना सिक्स स्टेट्स में उसने लॉन्च किए हैं। तो अगर आप याद रखना चाहोगे यहाँ पे मैं आपको बता दूंगा, एक सेकंड देखिए कहाँ कहाँ पे है। देखिए मध्य प्रदेश इंदौर में, राजकोट के गुजरात में, चेन्नई के तमिलनाडु में, झारखंड के रांची में, त्रिपुरा के अगरतला में, यूपी के लखनऊ में, ठीक है। यानी कि मध्य प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु, झारखंड, त्रिपुरा और उत्तर प्रदेश में लाइट हाउस प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किए गए हैं, ठीक है। नीचे आइए शाबाश, question number nine, DRDO observed its dash dash foundation day on first January 2021। DRDO जो है उसने 2021 में जनवरी फर्स्ट जनवरी 2021 में उसने कौन सा फाउंडेशन डे मनाया, ठीक है। यानी कि देखिए आपको पता होगा ना, समझा देता हूँ एक सेकंड। डीआरडीओ जो है ये स्टैब्लिश कब हुआ था? 1958 में। पता है आपको डीआरडीओ कब स्टैब्लिश हुआ था? 1958 में, ठीक है। तो 1958 से लेकर आज तक, ठीक है, कितने साल हुए, तो उन्होंने कौन सा ईयर आज मनाया, यानी कि उन्होंने कौन सा ईयर मनाया, फाउंडेशन, अ, ईयर जो है उन्होंने कौन सा ईयर मनाया। देखिए मतलब उसके कितने साल हो गए, जनवरी 2021 में डीआरडीओ को कितने साल हो गए? ये ये बात आप बताओ, शाबाश जल्दी बताओ। कितने साल हो गए? 63 इयर्स उसको 2021 में हो गए हैं, ठीक है? तो एक सेकंड प्लीज़, एक सेकंड वेट कीजिए आप, एक सेकंड। तो चलिए, मैंने आपको बोला क्या, यहाँ पे फ्रेंड एक आया था इसलिए मैं भूल गया, ये क्वेश्चन हमने पढ़ा भी या नहीं, कोई बात नहीं। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन का मैं आपको बोल रहा था, डीआरडीओ जो है ना, डीआरडीओ जो है, डीआरडीओ कब बनी थी? 1958 में। तो तब से लेकर आज तक 2021 में कितने साल हुए? 63 इयर्स। तो इस साल डीआरडीओ ने कौन सा फाउंडेशन डे मनाया? 63, याद रखना, यानी कि इस साल 63 इयर्स हो गए डीआरडीओ को फाउंडेशन हुए हुए, ठीक है? यानी कि 63 इयर्स हुए किसको, जब से ये बनी है तब से लेकर आज तक 63 इयर्स हो गए, ठीक है? तो इसी पे आज उन्होंने इस साल सेलिब्रेट किया ये डे। लैंग्वेज प्रॉब्लम मुझे है यार बहुत ज़्यादा। तो क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिए, शाबाश, क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिए। Who has been appointed as the new chairman, new chairman and CEO of railway board, यानी कि प्रेजेंटली जो हमारे चेयरमैन और सीईओ जो है रेलवे बोर्ड का, वो कौन है, उसका नाम क्या है? शाबाश, उसका नाम है सुनीत शर्मा, ठीक है? सुनीत शर्मा जो है वो क्या है, सीईओ भी है और चेयरमैन भी है किसका, रेलवे बोर्ड का, ये बात याद रखना, ठीक है? तो याद रखना यहाँ पे, हाँ, तो वो क्या था, वो एक्स ऑफिशियो था, वो एक एक्स ऑफिशियल था किसका, principal secretary to government of India. Who is chairman of DRDO? Simple question and important question. तो जी सतीश रेड्डी का नाम याद रखना, जी सतीश रेड्डी जो है वो डीआरडीओ का चेयरमैन है, ठीक है? जी सतीश रेड्डी जो है ना वो क्या है, शाबाश, डीआरडीओ का चेयरमैन है। और वो एक सेकंड यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है, वो सेक्रेटरी भी है किसका, department of defence research and development का, यानी कि D D R and D जो है ना, D D R and D जो है उसका वो क्या है, शाबाश, सेक्रेटरी भी है, यानी कि department of defence research development का वो सेक्रेटरी भी है और चेयरमैन है किसका, डीआरडीओ का, ये बात भी याद रखना, ठीक है? ये देख लीजिए, अगर किसी को नोट करना है जल्दी करो, ठीक है? सेक्रेटरी डिपार्टमेंट ऑफ किसका, रिसर्च एंड डेवलपमेंट और चेयरमैन ऑफ डीआरडीओ। तो आप वीडियो को पास भी कर सकते हो बाद में। वीडियो चल रही है क्या, एक सेकेंड। तो उमेश सिन्हा, देखिए क्वेश्चन आपको यही से एक पॉइंट बोल रहा है, उमेश सिन्हा, उमेश सिन्हा कौन है, has recently been appointed as deputy election commissioner, यानी कि उमेश सिन्हा जो है he is presently deputy election commissioner, ठीक है? तो in the election commission of India, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में उमेश सिन्हा को क्या बनाया गया? डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर। तो अब आपको ये पूछ रहा है यहाँ पे क्वेश्चन कि आप बताइए presently election commission of India जो का जो बोर्ड है उसमें टोटल नंबर ऑफ जो इलेक्शन डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर्स हैं वो कितने हैं? शाबाश, total number of deputy election commissioners in election commission of India board वो कितने हैं? याद रखना टोटल नंबर उनका है चार। तो उमेश सिन्हा जो है इज फोर्थ वन, ठीक है, उमेश सिन्हा जो है इज फोर्थ वन जिसको क्या बनाया गया? डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है। तो बाकी जो तीन है वो कौन है? शाबाश, सुदीप जैन, चंद्रा भूषण कुमार एंड आशीष कुंद्रा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लीजिए, शाबाश, which country has been chosen as the co chair of the IUCN supported Asia protected areas partnership A APAP जिसको आप बोलते हो, हाँ एपीएपी का नाम आपने सुना भी होगा। एपीएपी किसको हम बोलते हैं? शाबाश, एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप, ठीक है। तो अब आपको बोलना है कि वो कौन सी कंट्री है जिसको आ, मतलब चूज किया गया है एज ए चेयरमैन हम कहेंगे, ठीक है, यहाँ हम कहेंगे एक पार्टनर, ठीक है, जिसको एज ए पार्टनर चूज किया गया है किसने? शाबाश, IUCN supported A APAP का, ठीक है। वो कौन सी कंट्री है? इंडिया का। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, देखिए, which country has been chosen as co-chair, यानी कि which country has been chosen as a partner of the IUCN supported, यानी कि जिसको IUCN, IUCN जिसको सपोर्ट करती है, ठीक है, IUCN जिसको सपोर्ट करती है, तो यानी कि Asia protected areas partnership, Asia protected areas partnership, ये भी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको IUCN सपोर्ट करती है। तो IUCN ने इस साल किसको पार्टनर चूज किया है? याद रखना वो इंडिया को उन्होंने चूज किया है। तो IUCN का काम क्या होता है? टू कंजर्व बायोडाइवर्सिटी, ठीक है, इनका गोल क्या है? टू कंजर्व बायोडाइवर्सिटी, यानी कि हम स्पेशीज को कंजर्व करेंगे, टू कंजर्व बायोडाइवर्सिटी यानी कि उनका डिग्रेडेशन हम होने नहीं देंगे, टू कंजर्व बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। तो 2023 तक, ठीक है, 2023 तक जो इंडिया है वो इसके साथ क्या करेगी? शाबाश, पार्टनरशिप में रहेगी, को चेयर करेगी। तो बूटा सिंह, बूटा सिंह कौन थे? Buta Singh who has been passed away recently was a veteran leader of which party. जो बूटा सिंह है, बूटा सिंह जिसकी डेथ रिसेंटली हुई थी वो एक पॉलिटिशियन था, ठीक है। तो आपको बताना है कि वो किस पार्टी से ताल्लुक रखता था? वो इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, वो कांग्रेस पार्टी से ताल्लुक रखता था, ठीक है। तो former union minister and senior Rajasthan Congress leader, कहां का था वो? शाबाश, वो राजस्थान का कांग्रेस लीडर रह चुका है बूटा सिंह, ठीक है। वो 86 जो है उसकी एज थी, उसकी डेथ हुई। आपको उसकी एज नहीं पूछी जाएगी, बस ये पूछा जाएगा कि वो किस, वो कहाँ का था, राजस्थान का था और किस पार्टी से था। नीचे आइए क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या बता रहा है? रिनोड म्यूज़िक डायरेक्टर यानी कि म्यूज़िक डायरेक्टर शंतनु मोहपात्रा शंतनु मोहपात्रा, यही पे क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि शंतनु मोहपात्रा जो है, वो एक म्यूज़िक डायरेक्टर था, है ना? क्वेश्चन में ही लिखा हुआ है। शंतनु मोहपात्रा कौन था? वो एक म्यूज़िक डायरेक्टर था। म्यूज़िक डायरेक्टर था शंतनु मोहपात्रा। हैज़ पास अवे उसकी डेथ रिसेंटली हो चुकी है। तो he was related to which film industry वो किस फ़िल्म इंडस्ट्री के साथ बिलोंग करता था? क्या बॉलीवुड से था? हॉलीवुड से? याद रखना वो उड़िया फ़िल्म इंडस्ट्री जो है ना, उड़िया फ़िल्म इंडस्ट्री, वो उड़िया फ़िल्म इंडस्ट्री से ताल्लुक रखता था। कौन? शंतनु मोहपात्रा जो एक म्यूज़िक डायरेक्टर था। सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो Indian Army has inked a contract with company to produce 12 fast patrol boats for surveillance and patrolling in Pangong Tso Lake in Ladakh. Pangong Tso lake भी पढ़ते हो, पंगंग टसो लेक भी पढ़ो या पंगंग लेक पढ़ो, कोई बात नहीं, ठीक है। तो इंडियन आर्मी ने, इंडियन आर्मी ने एक कंट्रैक्ट किया है किसी किसी एक कंपनी से, एक ऐसी कंपनी है जिसके साथ इंडियन आर्मी ने कंट्रैक्ट किया है। कंट्रैक्ट के, किसका, किस चीज़ का किया गया है कि उन्होंने बोला है एक कंपनी को कि आप हमें 12 फास्ट पेट्रोल बोट्स दोगे, यानी कि 12 पेट्रोलिंग बोट्स दोगे, जिसमें वो क्या करेंगे, शाबाश, पेट्रोलिंग करेगी। पेट्रोलिंग का मतलब क्या होता है, शाबाश, नजर गुजर रखेगी, अपने बॉर्डर्स, अपने सरहद, अपने जो रिवर्स हैं उनका नजर रखेंगे, ठीक है। तो इंडियन आर्मी ने किस कंपनी के साथ ये कंट्रैक्ट किया है कि आप हमें 12 फास्ट पेट्रोल बोट्स दो ताकि हम क्या करेंगे, ताकि हम पेंगंग लेक की जो, पेंगंग लेक जो कहाँ पे लद्दाख में है उसकी पेट्रोलिंग करेंगे उन बोट्स से। तो वो कौन सी कंपनी है, याद रखना, वो उस कंपनी का नाम है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड, ठीक है। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड एक कंपनी है जिसके साथ इंडियन आर्मी ने 12 फास्ट पेट्रोल बोट्स जो उनको कहाँ पे, जिनकी जरूरत उनको कहाँ पे, लद्दाख में, पेंगंग लेक में, तो उस चीज का कंट्रैक्ट उन्होंने इस गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के साथ किया है, ठीक है। तो ये जो बोट्स है ना, ये इनको डिलीवर की जाएँगी मई 2021 में, यानी कि गोवा शिपयार्ड जो है ना, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड, वो मई 2021 में, यानी कि आज तो उन्होंने ये पकड़ ली होगी, ठीक है, उन्होंने आज ये रिसीव की होगी इंडियन आर्मी ने, मई 2021 में उनको ये रिसीव करनी थी। Next question, which organisation has approved 100 million US dollar loan for India to upgrade power distribution system in Bengaluru city? याद रखना, बेंगलुरु सिटी जो है, बेंगलुरु सिटी को, बेंगलुरु सिटी जो है, बेंगलुरु सिटी का पावर जो है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को अपग्रेड करने के लिए, यानी कि पावर सिस्टम को अपग्रेड करने के लिए वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इंडिया को 100 मिलियन यूएस डॉलर जो है, 100 मिलियन यूएस डॉलर जो है वो इशू किए हैं, लोन उसका इशू किया है। जल्दी बताओ, यानी कि वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इंडिया को 100 मिलियन यूएस डॉलर लोन दिए हैं, ताकि वो किसके लिए लोन दिए, ताकि इंडिया जो है वो अपग्रेड करेगी पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कहाँ पे, बेंगलुरु सिटी में। तो उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है? शाबाश, उसका नाम है एशियन डेवलपमेंट बैंक। ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। ठीक है, ये किस लिए किया है? शाबाश, to enhance the electricity supply in city. तो यहाँ पे जम्मू कश्मीर के रिलेटेड एक क्वेश्चन है, who has been appointed as the new chief justice, who has been appointed as the new chief justice of the common high court of union territory of Jammu and Kashmir and union territory of Ladakh. जैसे कि आप सभी जानते हैं, हमारा जो जम्मू एंड कश्मीर है और जो यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख है, हमारा जो हाई कोर्ट है ना वो एक ही है, यानी कि हाई कोर्ट दोनों जो है ना यूनियन टेरिटरीज, दोनों यूनियन टेरिटरीज के लिए एक ही हाई कोर्ट है। ठीक है, वो कहाँ पे, श्रीनगर में है। तो आपको ये बताना है कि उसका जो नया चीफ जस्टिस बनाया गया, उस हाई कोर्ट का जो नया चीफ जस्टिस बनाया गया हमारे, यानी कि हमारे यूनियन टेरिटरी या हमारे जो लद्दाख यूनियन टेरिटरी है उसका जो नया चीफ जस्टिस आया है उसका नाम क्या है? शाबाश, सबसे पहले कौन था? पहले गीता मित्तल थी, है ना, गीता मित्तल। तो आज कौन है? शाबाश, आज उसका नाम क्या है? शाबाश, उसका नाम है पंकज मित्तल। उसका नाम क्या है? शाबाश, पंकज मित्तल जो है, Pankaj Mittal has been appointed as the new chief justice of high court of Jammu and Kashmir and या हम कहेंगे high court of union territory of Ladakh. तो कब बनाया गया इसको? जनवरी में। ठीक है, तो Indian soldier, Indian soldier colonel Narendra Kumar, Indian soldier जिसका नाम क्या है, colonel, colonel Narendra Kumar, who was popularly known as Bull. देखिए क्वेश्चन में ही आपके एक पॉइंट है, क्लोनल, क्लोनल नरेंद्र कुमार जो है he was popularly known as Bull. तो उसकी डेथ रिसेंटली हो चुकी है। किसकी? क्लोनल नरेंद्र कुमार की डेथ रिसेंटली हो चुकी है। तो अब ये आपको बताना है कि वो किस फील्ड से ताल्लुक रखता था। ये तो हमें पता है कि वो इंडियन सोल्जर था, लेकिन इंडियन सोल्जर तो था, लेकिन किस फील्ड से ता-, ताल्लुक रखता था? वो एक माउंटेनियर था। क्या था? शाबाश, देखना यहाँ पे ध्यान रखना, वो एक माउंटेनियर था। वो तो एक सोल्जर भी था लेकिन एक माउंटेनियर भी था। पॉपुलरली उसको क्या कहा जाता था? बुल। ठीक है, तो ace mountaineer colonel Narendra Kumar who played iconic role to help India secure the Siachen glacier has passed away due to age related illness. ठीक है, तो इसने इंडिया को हेल्प किया है किसमें? For the securing Siachen glacier. ये बात भी याद रखना, इसने बहुत ही अच्छा रोल निभाया है in securing the Siachen glacier. ठीक है, तो नीचे आइए क्वेश्चन नंबर 20 देख लीजिए, शाबाश। क्वेश्चन नंबर 20, तो कांग्रेस लीडर विलास पटेल उदालकर, उंदालकर, कांग्रेस लीडर यानी कि विलास पटेल उदालकर जो एक कांग्रेस का लीडर था, विलास पटेल उदालकर किसका लीडर था? कांग्रेस का ही लीडर था। उसकी डेथ हो गई। तो he was a former minister of which state cabinet, तो वो किस स्टेट से ताल्लुक रखता था? याद रखना वो महाराष्ट्र से ताल्लुक रखता था, वो महाराष्ट्र स्टेट का कैबिनेट था, वो महाराष्ट्र स्टेट का कैबिनेट मिनिस्टर था, ये बात आप याद रखोगे, ठीक है। कौन? विलास पटेल उदान, अ, उंदालकर, वो एक कांग्रेस का लीडर था and was a former minister of, uh, cabinet of Maharashtra, ठीक है। Kochi Mangaluru natural gas pipeline, Kochi Mangaluru पिछली बार में मैंने आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता दिया था। तो Kochi Mangaluru natural gas pipeline जो है has been inaugurated by PM Modi recently. तो what is the estimated length of this project? याद रखना इसका जो लेंथ है that is four hundred, four hundred fifty kilometre, यानी कि साढ़े चार सौ किलोमीटर इसकी लेंथ है। कोची टू मंगलुरु एक गैस पाइपलाइन बनाई गई, ठीक है, जो क्या करेगी, जिस तरीके से वाटर सप्लाई के लिए पाइप्स लगाई जाती है ना, फिर वाटर उसमें सप्लाई होती है, इसी तरीके से एक गैस की जो पाइपलाइन है वो बना दी गई है, ठीक है। कहाँ से लेकर कहाँ तक? कोची से ये स्टार्ट होती है और मंगलुरु में एंड होती है, और उसका जो लेंथ है वो है 450 किलोमीटर, ठीक है। तो ये किसने बनाई? हाँ, ये जो गैस पाइपलाइन है ना, ये किसने बनाई? शाबाश, याद रखना, ये बनाई है गेल ने, ठीक है, गेल ने। गेल, गेल मीन शाबाश, गेल का मतलब है गैस, इसका कुछ गेल का जो फुल फॉर्म है ना वो गैस, हाँ गैस पाइपलाइन है कुछ, मुझे याद इस वक्त नहीं आ रहा है, आप देखना, gas and, gas and oil कुछ है ऑफ इंडिया, ये बात आप देखना, ठीक है, ये मुझे बताना आप बाद में। गेल जो है ना, गेल की फुल फॉर्म क्या है ये आप मुझे कमेंट में बताना, ताकि मुझे भी पता चले, मुझे इस वक्त पता नहीं है, ठीक है, याद थी लेकिन मु-, मैं भूल गया था, मुझे बताना, ठीक है। आज मेरी हेल्प भी आप करोगे, ठीक है, देखूँगा ना मैं आज मेरी हेल्प कौन करेगा। देखिए, who has been elected as the new president of All India Chess Federation? जिस तरीके से बाकी स्पोर्ट्स फेडरेशन का क्या होता है, प्रेसिडेंट होता है, इसी तरीके से जो हमारा चेस फेडरेशन है, that's All India Chess Federation का जो न्यू प्रेसिडेंट है वो कौन है? शाबाश, याद रखना, ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का जो न्यू है ना, जो न्यू प्रेसिडेंट है वो कौन है? शाबाश, वो है संजय कपूर, ठीक है। Sanjay Kapoor has been elected as a new president of All India Chess Federation. तो ये इसको, अ, प्रेसिडेंट कैसे बनाया गया था? तो ऑनलाइन वोटिंग हो रही थी कब? जनवरी 2021 में, वहीं पे इसने जीत लिया, ठीक है, वहीं पे इसने वो, अ, जो कंटेस्ट है वो जीत लिया, ठीक है, ऑनलाइन पूल हो रहा था।
तो which state has launched the launch pad scheme याद रखना which state has launched scheme का नाम क्या है शाबाश? लॉन्च पैड स्कीम जो है, ये किस स्टेट ने लॉन्च की है? Which state has launched launch pad scheme for above 18 years youth ये लॉन्च पैड स्कीम किन के लिए है? फॉर अबो 18 इयर्स से जिनकी एज ज़्यादा होगी, उनके लिए लॉन्च पैड स्कीम है, जो कहाँ से आते हैं? Coming out of child care institution जो कहाँ से आते हैं? चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन से बाहर निकल के आते हैं, यानी कि पढ़ाई करके आते हैं, ठीक है? यानी कि सेकेंडरी स्कूल से जो बाहर निकल के आते हैं एटीन ईयर्स के। तो उनके लिए एक स्कीम लॉन्च की गई है लॉन्च पैड स्कीम ये किस स्टेट ने लॉन्च की है? शाबाश, याद रखना, ये मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट ने लॉन्च किए हैं, ठीक है? मध्य प्रदेश का जो गवर्नमेंट है, मध्य प्रदेश के का जो स्टेट है, उन्होंने लॉन्च पैड स्कीम को शाबाश क्या किया है, सेटअप किया है, लॉन्च किया है, ठीक है? तो एक्चुअली असल में पता ये किसने लॉन्च किया है? By women and child development department ठीक है? जो वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट जो स्टेट का है ना, मध्य प्रदेश का, उन्होंने ये लॉन्च किया है, ठीक है? तो नीचे आइए शाबाश, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देख लीजिए आप, question number twenty four. The Toycathon 2021 has been launched to develop India as global toy manufacturing hub. यानी कि द टॉय कैथन 2021 जो है, टॉय कैथन 2021 जो है, they have launched, it has been launched to develop India as a global toy manufacturing hub. ये टॉय कैथन किस लिए यहाँ पे लॉन्च किया गया? ताकि हिंदुस्तान में, हमारे भारत में सभी जो जितने भी कस्टम टॉयज हैं वो यहाँ पे मैन्युफैक्चर हो, ठीक है, इसीलिए टॉय कैथन 2021 लॉन्च किया गया। तो toy कैथन 2021 हैज हाउ मेनी थीम्स, इसके कितने थीम्स हैं? शाबाश, टॉय कैथन 2021 के कितने थीम्स हैं? याद रखना इसके 9 थीम्स हैं, ठीक है। तो union education minister Shri Ramesh Pokhriyal Nishank जो थे उसी ने ये and union minister and union minister Smriti Zubin Irani जो है, ठीक है, उसने ये लॉन्च किया था जॉइंटली। किस किसने? शाबाश, रमेश पोखरियाल निशांक और स्मृति जुबिन ईरानी, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्टर जो है उसने क्या किया था? शाबाश, उन्होंने ये जॉइंटली लॉन्च किया था। क्या लॉन्च किया था? शाबाश, ये टॉय कैथन 2021। तो देखिए शाबाश, Which state of India marks six January every year as the journalist day? तो इंडिया का वो कौन सा स्टेट है जो सिक्स्थ जनवरी को एज ए जर्नलिस्ट डे मनाता है, ठीक है। वो जो सिक्स्थ जनवरी को क्या करते हैं, वो मानते हैं इसको एज ए जर्नलिस्ट डे। कौन सा स्टेट वो है? शाबाश, इंडिया का वो कौन सा स्टेट है जो सिक्स्थ डे को सेलिब्रेट करते हैं एज जर्नलिस्ट डे? याद रखना वो है महाराष्ट्र, ठीक है। Maharashtra celebrate six January every year as a journalist day in the memory of, हाँ, in the memory of late Balshastri Jambhekar, ठीक है, बलशास्त्री जम्बेकर, ठीक है। हो गया यहाँ तक, आई होप यहाँ तक आपको समझ में आया होगा।
Which institution, यहाँ पे आप देखिए शाबाश, Which institution has signed pact worth 105 million for West Bengal Inland Water Transport Logistic and Special Development Project? तो वो कौन सा इंस्टीट्यूशन है, या हम कहेंगे वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने 105 मिलियन डॉलर क्या किए हैं वेस्ट बंगाल को, वेस्ट बंगाल को क्या दिए हैं, शाबाश, वेस्ट बंगाल को दिए हैं, ठीक है। वो कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिन्होंने 105 मिलियन यूएस डॉलर किसको दिए हैं, शाबाश, किसको दिए हैं, वेस्ट बंगाल को। किस लिए दिए हैं, फॉर इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट, यानी कि जो वाटर ट्रांसपोर्ट है, वाटर का जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, वाटर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को इंप्रूव करने के लिए, इंक्रीज करने के लिए वो कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसने 105 मिलियन डॉलर इनको दिए हैं, जल्दी बताइए शाबाश, वो कौन सा इंस्टीट्यूशन है, याद रखना वो है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक जो है उन्होंने 105 मिलियन डॉलर्स दिए हैं किसको, वेस्ट बंगाल को, टू इम्प्रूव द, शाबाश, to improve the inland water transport infrastructure in Calcutta and West Bengal, ठीक है। तो किसने दिए हैं, वर्ल्ड बैंक ने दिए हैं, ये बात याद रखना। किस लिए दिए हैं, to improve the inland water transport system. नीचे आइए शाबाश, क्वेश्चन नंबर 27 देख लीजिए। Question number 27, name the newly appointed chairman of All India Gem and Jewellery Domestic Council, GJC जिसको हम बोलते हैं। तो न्यूली अपॉइंटेड चेयरमैन जो All India Gem and Jewellery Domestic Council है उसका चेयरमैन कौन है, ठीक है, न्यू चेयरमैन जो उसका है, ठीक है, उसका जो नया चेयरमैन उसका नाम क्या है, शाबाश, आशीष पेथी। आशीष पेथी आप याद रखना, Ashish Pethi has been appointed as the new chairman of All India Gem and Jewellery Domestic Council, ठीक है। नीचे आइए शाबाश, एक सेकेंड, हाँ देखिए, as per World Bank what is the projected GDP rate of India for the financial year 2020 to 21। जो इंडिया का फाइनेंशियल ईयर 2021 है, according to World Bank, World Bank के मुताबिक जो प्रोजेक्टेड जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसको आप बोलते हो, ठीक है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है इंडिया का वो कितना है, जीडीपी रेट जो इंडिया का है वो कितना है अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड बैंक। जो जीडीपी रेट है इंडिया का 2020 से लेकर 21 तक वो कितना है, शाबाश याद रखना वो है 9.6, कितना है, माइनस नाइन पॉइंट सिक्स, ये 9.6%, ठीक है, 9.6%, ठीक है, एक सेकंड, माइनस नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट आप याद रखोगे, ठीक है, माइनस नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट यहाँ पे भी, हाँ देखिए, World Bank has projected the Indian economy to contract, contract का मतलब होता है माइनस हो चुका है, ठीक है, डिक्रीज हो चुका है, contract by minus nine point six percent in the fiscal year 2021, ठीक है, बस ये बात याद रखोगे आप। तो हाँ एक बात भी याद रखना, वर्ल्ड बैंक जो है ना वो एस्टिमेट दे रही है, वो मतलब अंदाज़ा लगा रही है, वो अपना एक गेस कर रही है, वो बोल रहे हैं कि इंडिया जो है वो इस, वो इस लॉस को, ये जो लॉस हो चुका है ना माइनस नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट, वो इसको इंडिया जो है वो इसका कमबैट करेगी, यानी कि वो इसके खिलाफ लड़ेगी और उसका जो रिकवरी रेट होगा वो 5.4 परसेंट होगा। कब? 2021 में। इसका जो ग्रोथ होगा वो कितना होगा? 5.4 परसेंट ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। हाँ चलिए देखिए, Then the first urban cooperative bank of India to receive license from RBI to transition to small finance bank. तो वो कौन सा फर्स्ट अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है? एक होता है रूरल बैंक, दूसरा होता है अर्बन बैंक, ठीक है। तो वो कौन सा first urban bank cooperative bank है, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक, वो कौन सा फर्स्ट अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है इंडिया का जिसको आरबीआई ने लाइसेंस इशू की, जिसको आरबीआई ने लाइसेंस क्या की, जिसको आरबीआई ने लाइसेंस दी है, किस लिए? To transition to small, to transition to small finance bank, ठीक है, यानी कि एस एफ बी जिसको आप बोलते हो, यानी कि आरबीआई ने किस अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को लाइसेंस इशू की है ताकि वो स्मॉल फाइनेंस ट्रांजिशन चला सके, ठीक है, स्मॉल फाइनेंस ट्रांजिशन बैंक जो है वो चला सके। तो उसका नाम क्या है? शाबाश, शिवाइक, Shivalik mercantile cooperative bank, Shivalik mercantile cooperative bank जो है इसको आरबीआई ने लाइसेंस इशू की है, ठीक है, कि वो क्या कर सकता है? To transition to small finance bank. नीचे आइए, शाबाश, थक गया यार, एक सेकंड। तो आप क्वेश्चन पढ़िए please. The RBI has introduced the legal entity identifier, यानी कि LEI जिसको आप बोलते हो, that is legal entity identifier for all RTGS and NEFT payment transactions. RTGS और NEFT करते हैं ना पेमेंट को, ठीक है, by entities for value of rupees dash dash and above. तो सबसे पहली बात मैं आपको एक ही चीज यहाँ पे समझाऊँगा, आपको सब कुछ खुद समझ में आएगा। LEI जो है ना, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर, पता है ये लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर क्या होता है? यहाँ पे आरबीआई जो है ना वो, वो क्लाइंट्स को, जो क्लाइंट्स होते हैं ना वो उनको, यानी कि जो कस्टमर्स होते हैं वो उनको 20 डिजिट का नंबर देते हैं। क्या? 20 डिजिट का नंबर यहाँ पे जनरेट होता है, 20 डिजिट का एक नंबर जनरेट होता है। तो अब ये क्या बोलता है, RBI has introduced the 20 digit number, यानी कि RBI has introduced the legal entity identifier for all RTGS and NEFT payments transactions made by entities for value of rupees dash dash and above. तो RBI, RBI जो है वो कस्टमर्स को, वो या हम कहेंगे वो क्लाइंट्स को ये 20 डिजिट नंबर कब इशू करेगी, ठीक है, वो 20 डिजिट नंबर कब इशू करेगी, जब वो, अ, मतलब उन वो जब कितना पेमेंट, जब क्लाइंट्स कितना पेमेंट क्लाइंट्स को मतलब ट्रांसफर करना होगा तभी जाके 20 डिजिट जो है उनको मिलेंगे। याद रखना, याद रखना 50 करोड़, ठीक है, 50 करोड़ जो है ना, 50 करोड़ एंड एबो, यानी कि जब कोई क्लाइंट, जब कोई इंडिविजुअल 50 करोड़ या 50 करोड़ से ज़्यादा ट्रांसफर करेगा बाय आरटीजीएस मेथड और बाय नेफ्ट पेमेंट, ठीक है, उस वक्त उसको 20 डिजिट जो है यानी कि लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर जो 20 डिजिट्स हैं वो उसको जनरेट होंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए, शाबाश, The Reserve Bank of India has introduced legal entity identifier for all payment transactions of value rupees 50 crore and above undertaken by entities non-individuals via real-time RTGS, जिसको आप बोलते हैं रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, जिसको आप RTGS बोलते हो, ठीक है। तो question number 31, which financial institution has signed loan agreement worth 646 dollar? वो कौन सा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, वो कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसने लोन एग्रीमेंट साइन किया है, ठीक है। लोन एग्रीमेंट कितने का साइन किया है? 646 मिलियन डॉलर का। किसके साथ? इंडिया के साथ उन्होंने क्या किया है, शाबाश, लोन एग्रीमेंट उन्होंने क्या किया है, साइन किया है। तो लोन एग्रीमेंट किस लिए साइन किया है? ताकि दो जो रोड प्रोजेक्ट्स हैं, ताकि आंध्र प्रदेश के जो दो रोज रोड प्रोजेक्ट्स हैं वो कंप्लीट हो जाए। तो वो कौन सा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसने इंडिया के साथ, जिसने इंडिया के साथ एग्रीमेंट किया है लोन का? लोन कितना वो इंस्टीट्यूशन इसको देगी? 646 मिलियन डॉलर देगी। तो क्यों देगी, किस लिए देगी, शाबाश, किस इंडिया ये लोन क्यों ले रही है? ताकि हमारे जो दो रोड रोड प्रोजेक्ट्स हैं किसके, आंध्र प्रदेश के, वो कंप्लीट हो जाएंगे। अब हम देखेंगे ये जो लोन है ये कौन प्रोवाइड करेगी। देखिए ये लोन प्रोवाइड करेगी न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसको आप बोलते हैं एनडीबी, ठीक है। न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी जो है, एनडीबी, एनडीबी जो है वो प्रोवाइड करेगी लोन किसको, इंडिया को, for completing these two road projects, ठीक है। कहाँ पे ये रोड प्रोजेक्ट्स है, शाबाश, आंध्र प्रदेश में। तो Olympic bronze medalist Michael Kondo, Michael Kondo Olympic bronze medalist, जिसने ओलंपिक्स में ब्रोंज मेडल हासिल किया था, ब्रोंज मेडल जीत लिया था, ठीक है। ये कौन था, शाबाश, माइकल कोंडो कौन था? एक ओलंपिक ब्रोंज मेडलिस्ट था। तो इसकी रिसेंटली डेथ हुई थी। लेकिन ये बताइए ये जो ब्रोंज मेडलिस्ट माइकल कोंडो था ये किस सपोर्ट से रिलेटेड था? यानी कि ये हॉकी खेलता था, क्रिकेट खेलता था, ये कौन सा सपोर्ट खेलता था? याद रखना ये खेलता था हॉकी। क्या खेलता था, शाबाश, ये खेलता था हॉकी। तो world cup winner and Olympic medalist, इसने वर्ल्ड कप भी इंडिया को जिताया है, ठीक है। हॉकी का वर्ल्ड कप भी जो है माइकल कोंडो ने इंडिया को जिताया है और एक ओलंपिक मेडलिस्ट भी रहा है हॉकी में। तो he was member of Indian team which won the 1975 hockey world cup in Kuala Lumpur and 1972 Olympics bronze in Munich, ठीक है। तो कुआलालंपुर में उन्होंने क्या जीता था? World cup.
तो मुनिच में इसने जीता था ब्रोंज मेडल, ठीक है, शाबाश। The medium range surface to air missile M R SAM जिसको आप बोलते हो, मिस्टर सैम, ठीक है, एम आर सैम। तो मिस्टर सैम जो है that is medium range surface to air missile जो है, डिफेंस सिस्टम, ये जो एक हमारा डिफेंस सिस्टम है, was tested by India recently, यानी कि एम आर एस ए एम जो है, एम आर एस ए एम को इंडिया ने रिसेंटली टेस्ट किया, ठीक है। तो it has been developed by D R D O, इसको किसने बनाया, शाबाश याद रखना, इसको भी बनाया है डी आर डी ओ ने, ठीक। तो in collaboration with which country, इसको तो डी आर डी ओ ने बनाया है, लेकिन किस कंट्री का सपोर्ट, किस कंट्री का सपोर्ट डी आर डी ओ ने लिया है, तभी जाके एम आर सैम जो है, यानी कि medium range surface to air missile जो है, वो फिर उन्होंने बनाया है। जल्दी बताइए, शाबाश। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ना, वो है इसराइल, ठीक है। तो इंडिया ने एम आर सैम को, यानी कि medium range surface to air missile जो इंडिया ने बनाया है, इंडिया के जो डी आर डी ओ ने ये मिसाइल बनाया है, ये उन्होंने किसके साथ मिला के बनाया, शाबाश, इसराइल के साथ। It can destroy enemy aircraft from शाबाश डिस्टेंस ऑफ 50 टू 70 किलोमीटर, ये बात याद रखना। चलिए, who will head the college of supervisors? College of supervisors ये क्या है, ये एक टीम बनाई है किसने, कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर जो है ना, ये एक टीम बनाई है किसने, आरबीआई ने। ये एक ग्रुप बनाया है किसका, शाबाश, ये एक ग्रुप बनाया गया है ऑफिसर्स का, किसने बनाया है, आरबीआई ने। To further strengthen supervision over regulated entities, यानी कि आरबीआई के अंडर जितने भी, अ, मतलब ऑफिसर्स काम कर रहे हैं ना, जितने भी ऑफिसर्स काम कर रहे हैं, उनको नजर रखने के लिए, उन पे नजर रखने के लिए कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स बनाया गया है। एक ग्रुप बनाया गया है जिसका नाम रखा गया है कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स। ये कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स क्या करेगी, ये नजर रखेगी किन के ऊपर, जितने भी बाकी ऑफिसर्स कहाँ पे है, आरबीआई में, ठीक है। तो who will head this college, ये जो कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स है वो होगा, इसका हेड कौन रहेगा, शाबाश, इसका हेड रहेगा एन एस निश्वथन। कौन, एन एस निश्वथन इसका हेड रहेगा। ये जो कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स है इसका हेड कौन रहेगा, शाबाश, एन एस विश्वनाथन, याद रखना। इसमें बाकी भी पांच मेंबर्स हैं, ठीक है, ये बात याद रखना, इसमें बाकी भी पांच मेंबर्स हैं। N S Viswanathan and will have five other members. तो एक सेकंड देखिए, who has been appointed as the chief of Google Cloud Asia Pacific Division, G C A, G C A P D जिसको आप बोलते हो, that is Google Cloud Asia Pacific Division. तो इसका चीफ किसको बनाया गया है, जल्दी बताइए। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है that is Karan Bajwa. Karan Bajwa को बनाया गया है किसका, गूगल क्लाउड जो है इंडिया में उसका चीफ बनाया गया है, ठीक है।
तो इससे पहले कौन था? रिक हर्षमान, याद रखना। बाजवा जो है ना, जो करण बाजवा है ना, करण बाजवा से पहले कौन था इसका चीफ? रिक हर्षमान, याद रखना। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, शाबाश। देखिए, जस्टिस हिमा कोहली, जस्टिस हिमा कोहली जो है, Hima Kohli has been appointed as the first ever first ever female chief justice of the high court of which state? तो हिमा कोहली जो है, she is first chief justice of a high court of which state? याद रखना, she is first chief justice of high court of Telangana. Telangana की जो फर्स्ट फीमेल चीफ जस्टिस है हाई कोर्ट की, वो कौन है? शाबाश, हिमा कोहली। याद रखना, हिमा कोहली जो है, she is first ever female chief justice of high court of Telangana. ठीक है, नीचे आइए, शाबाश। Question number thirty seven, Who has been appointed as the head of central government committee to protect the unique language, cultural identity and land of Ladakh? तो एक सेंट्रल गवर्नमेंट कमेटी बनाई गई, ठीक है, एक कमेटी बनाई गई, एक टीम बनाई गई है, किस लिए, किसके लिए शाबाश? टू प्रोटेक्ट यूनिक लैंग्वेज, जो लद्दाखी लैंग्वेज है और लद्दाख का जो कल्चर है और उनकी जो आइडेंटिटी है और लद्दाख की जो लैंड है, उसको शाबाश, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक कमेटी बनाई है। किसने? सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है। अब आपको ये बताना है इस कमेटी का जो हेड है उसका नाम क्या रखा गया है, शाबाश, उसका वो कौन है? इस कमेटी का जो हेड है उसका नाम क्या है? उसका नाम है जी शाबाश किशन रेड्डी। क्या उसका नाम है? जी किशन, जी किशन रेड्डी उसका नाम है, जी किशन रेड्डी उसका नाम है। चलिए नीचे आइए, शाबाश। The world's first double stack long haul container train has flagged off by PM Modi recently. एक पॉइंट यही से आपको बता रहा है, जो world's first double stack long haul container train है, यानी कि लॉन्ग, ये जो डबल स्टैक का मतलब पता नहीं क्या होता है, यानी कि डबल स्टोरीड ट्रेन, ठीक है। तो world's first double stack long haul container train was flagged off by PM Modi, यानी कि इसको इनाग्रेशन किसने की थी? मोदी ने। किसकी? शाबाश, double stack long haul container train जो है इंडिया की first double stack long haul container जो है उसकी जो इनाग्रेशन है वो किसने की थी? पीएम मोदी ने की थी। तो ये जो ट्रेन है, the train will run between which state, ये ट्रेन किस स्टेट के शाबाश पास होगी? This will run between which states, ये किस स्टेट से गुजरेगी? हरियाणा और राजस्थान। समझ में आया? तो ये जो double stack long haul container की ट्रेन है ये हरियाणा और राजस्थान के बीच में चलेगी, ठीक है। This is 1.5 kilometre long train, ये बात याद रखना, दिस इज 1.5 किलोमीटर इस ट्रेन की लेंथ है, ठीक है। तो अटेली से लेकर किशनगंज तक, ठीक है, अटेली हरियाणा, अटेली जो हरियाणा में है, अटेली हरियाणा से लेकर किशनगंज राजस्थान तक की चलेगी।
देखिए तो India has been appointed as the head of the three important committees. मैंने पिछली बार भी आपको ये पढ़ाया था। India has been appointed as the head of three important committees of UN Security Council UNSC. Which of these committees is not among them? आपको बताना है कि इंडिया जो है, इंडिया को तीन कमिटीज का, इंपॉर्टेंट कमिटीज का हेड बना दिया गया है, ठीक है, ठीक है। तो अब आपको बताना है, नीचे कुछ कमिटीज लिखी गई है, आपको बताना है इनमें से वो कौन सी कमेटी है जिसका हेड इंडिया नहीं है। तालिबान सैंक्शन कमेटी, इसका हेड बना दिया गया है क्या? बिल्कुल। तो बी सेवनटीन एटीन सैंक्शन कमेटी, इसका क्या? काउंटर टेररिज्म कमेटी क्या? लीबियन सैंक्शंस कमेटी क्या? जल्दी बताइए। यानी कि आपको बताना है इनमें से वो कौन सी कमेटी नहीं है, इनमें से वो कौन सी कमेटी नहीं है जिसका हेड इंडिया को नहीं बनाया गया है, ठीक है। जिसका हेड यूनियन, जो union United Nations Security Council जो है उसका हेड इंडिया, उसको हाँ उसने इंडिया को उस कमेटी का हेड नहीं बनाया। बाकी यहाँ पे इसमें तीन कमिटीज है ना, तीन कमिटीज जो है, तीन कमिटीज का हेड इंडिया है, लेकिन एक ऐसी कमेटी है जिसका हेड इंडिया नहीं है, वो उस कमेटी का नाम बताइए। मुझे लगता है उस कमेटी का नाम होगा सेवनटीन एटीन। एक सेकंड मैं चेक करूंगा। हाँ बिल्कुल बी, हाँ सेवनटीन एटीन सैंक्शंस कमेटी जो है ना, सेवनटीन एटीन सैंक्शंस कमेटी जो है डीपीआर के, इसका हेड इंडिया नहीं है। यानी कि यहाँ पे आपको क्या पता चला कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने इंडिया को तालिबान सैंक्शंस कमेटी का हेड बनाया, काउंटर टेररिज्म कमेटी का हेड बनाया है और लीबियन सैंक्शंस कमेटी का हेड बनाया है, ठीक है। What was the profession of Chitra Ghosh? Chitra Ghosh कौन थे पता है आपको? न्यूज में थी इस बार। What was the profession of Chitra Ghosh, the niece of Netaji Subhash Chandra Bose? Netaji Subhash Chandra Bose जिस की जो नीस है, एक होता है निफ्यू, दूसरा होता है नीस, है ना। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो नीस थी, जिसकी रिसेंटली डेथ हो गई, हु पास्ड अवे रिसेंटली, तो आप बताओ उसका प्रोफेशन क्या था, ठीक है, वो किस फील्ड से ताल्लुक रखते थे। याद रखना नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो नीस थी वो एक एकेडमिशियन थी। क्या थी? एकेडमिशियन थी। एकेडमिशियन हम किसको बोलते हैं? जिसको, जिसका ताल्लुक किसी एकेडमी से होगा, ठीक है, किसी एकेडमी से होगा। अब यहाँ पे आपको अच्छे से समझ में आएगा जब हम नीचे आएंगे। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस नीस जो है वो क्या थी? इमिनेंट एकेडमिशियन थी, यानी कि एक्सपीरियंसड एकेडमिशियन थी। उसका नाम क्या था? चित्रा घोष उसका नाम था। वो कैसे मर गई? कार्डियक अरेस्ट उसका हो गया। तो उसकी जो एज थी वो कितनी थी? नाइन्टी। तो उसने क्या किया है? शाबाश, उसने सर्व किया है किसको? पीपल को। उन्होंने, उसने, वो जो चित्रा घोष थी उसने पीपल को बहुत ज़्यादा सर्व किया, टीच किया और इंस्पायर किया यूथ को भी, ठीक है। ये बात आप याद रखोगे, ठीक है। तो नीचे आइए शाबाश, आराम से पढ़ने का अलग ही एक मतलब लुत्फ आता है, ठीक है। जब आराम से पढ़ते हो ना तो अलग ही मज़ा आता है।
फोर्टी वन अब नाइन ही क्वेश्चन रह गए बाकी। ओले देखिए तो Indian origin doctor Raj Iyer जो है, Indian origin doctor Raj Iyer, यानी कि जो इंडिया का है असली, डॉक्टर राज अय्यर असल में कहाँ का इंडिया का है। उसको अपॉइंट किया गया है as first ever chief information officer of army forces of which country. तो डॉक्टर राज अय्यर जो है प्रेजेंटली वो इंडिया में नहीं रहते हैं, लेकिन उसकी जो बर्थ प्लेस है वो इंडिया ही है, ठीक है, उसकी जो बर्थ कंट्री है वो इंडिया ही है, यानी कि डॉक्टर राज अय्यर जो असल में इंडिया का ही है, तो उसको किस कंट्री ने अपना first ever chief information officer बनाया है? मुझे लगता है अमेरिका। हाँ, अमेरिका ने, अमेरिका ने डॉक्टर राज अय्यर को क्या बनाया? फर्स्ट एवर चीफ इंफॉर्मेशन, अपना first ever chief information officer बनाया है। किसने? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए डॉक्टर राज अय्यर कहाँ का था? इंडिया का, यानी कि इंडो, इंडो अमेरिकन है ये, ठीक है। नीचे आइए शाबाश। Who was the what was the profession of Satyapal who has died recently? Satyapal जो रिसेंटली जिसकी डेथ हो गई वो उसका प्रोफेशन क्या था? एक था हमारा सत्यपाल मलिक, है ना, जो हमारा ये थे यहाँ पे गवर्नर भी रहे। तो what was the profession of Satyapal who was died recently? याद रखना उसका नाम था, वो क्या था? वो फैशन डिजाइनर था। सत्यपाल जिसकी डेथ रिसेंटली हो गई वो क्या था? वो एक फैशन डिजाइनर था, ठीक है। Is known for reinventing the Indian sari for contemporary women, यानी कि वो जो साड़ी का सिस्टम है ना, उसने साड़ी का सिस्टम यहाँ पे फिर से जिंदा कर दिया था। किसने? शाबाश, सत्यपाल ने। 43 शाबाश। Late Shri K K Ramachandran a veteran Congress leader, तो यहाँ पे कांग्रेस लीडर्स की डेथ बहुत ज़्यादा हो चुकी है। लेट श्री के के रामचंद्रन जो एक कांग्रेस का लीडर था, was former minister of which state cabinet? वो किस स्टेट कैबिनेट का मिनिस्टर था? इसका जो करेक्ट ऑप्शन है दैट इज केरला। याद रखना जो के के रामाचंद्रन था ना, वो केरला का, वो केरला के कैबिनेट का एक मिनिस्टर भी रह चुका है, ठीक है। उसको हार्ट अटैक हुआ था, फिर उसकी डेथ हो गई। Question number 44, Raghavendra Singh Chauhan, Raghavendra Singh Chauhan has been appointed as the new chief justice of which high court? Uttarakhand high court का चीफ जस्टिस जो नया उत्तराखंड हाई कोर्ट जो है ना, उसका जो नया चीफ जस्टिस है वो किसको बनाया गया है? शाबाश, राघवेंद्र सिंह चौहान। राघवेंद्र सिंह चौहान जो है उसको नया चीफ, उसको नया चीफ जस्टिस बनाया गया है किसका? हाई कोर्ट ऑफ उत्तराखंड का, ठीक है। तो नीचे आइए शाबाश, क्वेश्चन नंबर 45 देख लीजिए शाबाश, जल्दी देखिए। When is World Hindi Day observed globally? World Hindi Day को कब सेलिब्रेट किया जा रहा है? 10 जनवरी को पूरे आलम में, पूरे हिंदुस्तान नहीं, पूरे हर एक कंट्री में, हर एक यानी कि पूरे दुनिया में 10 जनवरी को वर्ल्ड हिंदी डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। ये बात याद रखना, इसको इनसर्कल करके रखना, पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट डेट्स में पूछा जा सकता है, ठीक है।
वेटरन वेटरन फार्मर हाँ फार्मर फॉरेन मिनिस्टर महद, क्या इसका नाम है? Madhav Singh Madhav Singh Solanki. Veteran former foreign minister foreign minister जिसका नाम क्या है? Madhav Singh Solanki. Passed away he was former chief minister of which state वो किस स्टेट का चीफ मिनिस्टर था? याद रखना वो गुजरात का चीफ मिनिस्टर था, ठीक है। पहले वो क्या था? शाबाश। वेटरन फार्मर फॉरेन मिनिस्टर वो एक फॉरेन मिनिस्टर था, कौन? उसका नाम क्या है? माधव माधव सिंह सोलंकी, ठीक है। वो किस स्टेट का चीफ मिनिस्टर था? गुजरात का, याद रखना, ठीक है। वो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर रहा है। यहाँ पे लिखा है क्या? हाँ who served as external affairs minister अरे यार फोर्टी सेवन एक सेकंड एक second. Question number forty seven who is the chair who is the chair ये यहाँ पे who is the chairman who is the chairman of the high level committee HLC high level committee to commemorate year long celebration of 125th birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose. ठीक है? तो high level committee high level committee का जो चेयरमैन है, इस साल हाई लेवल कमेटी का चेयरमैन कौन थे? ठीक है? हाई लेवल कमेटी किस लिए होती है? शाबाश, हाई लेवल कमेटी किस लिए बनाई जाती है? To commemorate birth anniversary of to commemorate शाबाश birth anniversary of Subhash Chandra Bose, जिसको आप नेताजी भी बोलते हो, ठीक है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो बर्थ एनिवर्सरी है, उसको कमोमरेट करने के लिए हाई लेवल कमेटी बनाई जाती है। तो इस साल हाई लेवल कमेटी का जो चेयरमैन है, वो कौन था? इस साल हाई लेवल कमेटी का जो चेयरमैन है, वो नरेंद्र मोदी साहब थे, ठीक है? कौन थे शाबाश? नरेंद्र मोदी था, ठीक है? To commemorate the 125 birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose high level committee has been constituted. तो ये क्या करती है शाबाश high level committee? The high level committee will be headed by prime minister Shri Narendra Modi. चलिए नीचे आइए। The government of India celebrates the Pravasi Bharatiya Divas on which day annually? तो प्रवासी भारतीय दिवस जो है वो किस दिन पे मनाया जाता है? जल्दी बताओ। 9 जनवरी को क्या होता है? प्रवासी भारतीय दिवस। तो प्रवासी भारतीय दिवस में क्या किया जाता है शाबाश? इसका मतलब क्या है? नॉन रेजिडेंट इंडियन डे। आपका क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, government of India celebrates non resident Indian day on which day? ठीक है, तो 9 जनवरी को इंडिया में क्या होता है? नॉन रेजिडेंट इंडिया डे, या आप कहोगे प्रवासी भारतीय दिवस। तो ये क्या इस इस पे क्या होता है? 9 जनवरी पे क्या होता है? नॉन रेजिडेंट इंडियन डे पे क्या होता है? Is observed by the Republic of India to mark the favours and contributions made by non residents of India towards the welfare and development of the nation. तो इसमें इसमें क्या किया जाता है शाबाश, इसमें उन लोगों की तारीफ की जाती है, उन लोगों को क्या किया जाता है, हाईलाइट किया जाता है, ठीक है। उन लोगों को मतलब अवार्ड्स वगैरह भी दिए जाते हैं। किन लोगों को, जो इंडिया के नहीं होते हैं, जो इंडिया से बाहर, मान लीजिए हमारी इंडियन कंट्री है, अगर कोई अमेरिकन, अगर कोई यूरोपियन, अगर कोई इंग्लैंड का, अगर कोई अमेरिका का, या अगर कोई श्रीलंका का, या अगर कोई भूटान का कोई आदमी है, अगर उसने कुछ कंट्रीब्यूट किया है हमारी कंट्री के लिए, अगर उसने कुछ अच्छा किया है हमारी कंट्री के लिए, तो फिर उस दिन 9 जनवरी को उसका क्या मतलब किया जा रहा है शाबाश, उसको सम्मान पे क्या आप बोल रहे हो हिंदी में, मुझे याद नहीं आ रहा है इस वक्त, हम कहेंगे उसको क्या दिया जाता है, मतलब उसका मतलब वो देते हैं ना क्या उसको बोलते हैं हिंदी में, हिंदी शब्द है इसके लिए एक यार, शायद सम्मान आप बोलते हो उसमें, तो मैं सिंपली कहूँगा तो उनको रेस्पेक्ट दिया जाता है, ठीक है, उनको रेस्पेक्ट दिया जाता है, उनको याद किया जाता है। किस दिन, 9 जनवरी को। किन लोगों को 9 जनवरी पे याद किया जाता है, जिन्होंने, जो नॉन रेजिडेंट्स ऑफ इंडिया होते हैं, जो इंडिया के नागरिक नहीं होते हैं, लेकिन वो उन्होंने इंडिया के लिए बहुत कुछ किया हुआ होता है, ठीक है। तो इसके लिए कुछ हिंदी शब्द है, मुझे बहुत ही प्यारा शब्द एक लगता है वो हिंदी का, इसका बहुत ही अच्छा शब्द था यार, अगर आपको पता है मुझे बता देना, बड़ा ही प्यारा शब्द था। 49 Shaurya salary account, Shaurya salary account is new product launched by which bank of the defence personnel, which bank for the defence personnel, soldiers के लिए, शॉर्ट में आप सुन लीजिए, सोल्जर्स के लिए, ठीक है। शौर्य सैलरी अकाउंट जो है वो किस बैंक ने लॉन्च किया है, बंधन बैंक जो है, बंधन बैंक जो है वो क्या करेगी शाबाश, वो सोल्जर्स के लिए क्या रखेगी, शौर्य सैलरी अकाउंट, बस ये चीज़ है बंधन बैंक। यहाँ पे देख लीजिए, प्राइवेट लेंडर बंधन बैंक जो है launched Bandhan bank Shaurya salary account to provide banking and financial service to the personnel of the armed force and paramilitary service. यही चीज तो मैंने आपको ऊपर भी बोला। चलिए क्वेश्चन पढ़िए शाबाश। The mobile app Satark Nagrik, mobile app जिसका नाम क्या है, सतर्क नागरिक, ये जम्मू एंड कश्मीर के रिलेटेड है, ठीक है, बड़े ध्यान रखना है यहाँ पे। मोबाइल ऐप एक है जिसका नाम है Satark Nagrik and departmental vigilance officer portal, यानी कि डीवीओ जिसको बोलते हैं, डिपार्टमेंटल विजिलेंस ऑफिसर्स का एक पोर्टल भी बनाया गया। यानी कि दो चीजें यहाँ पे आ रही हैं, सतर्क नागरिक और डिपार्टमेंटल विजिलेंस पोर्टल जो है ऑफिसर्स के लिए, डिपार्टमेंटल विजिलेंस ऑफिसर्स का जो पोर्टल है, दो चीजें यहाँ पे लॉन्च की गई, एक सतर्क नागरिक, दूसरा है DVO, that is departmental vigilance officers.
तो ये एक पोर्टल है, ठीक है? डीवीओ जो है ना डीवीओ डीवीओ मानो एक पोर्टल है, यहाँ या हम कहेंगे एक साइट है, ठीक है? एक वेबसाइट बना दी गई है। डीवीओ और सतारक नागरिक, दो चीज़ें लॉन्च की गई। ये दो चीज़ें किस स्टेट ने लॉन्च की, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन में ही बता दूँगा, ये इसलिए लॉन्च की गई डीवीओ और जो सतारक नागरिक है ना, ये इसलिए लॉन्च की गई फॉर इजी ग्रीवेंस रिड्रेसल, ताकि ताकि गवर्नमेंट को जितने भी ग्रीवेंसेस होते हैं ना, गवर्नमेंट को पता चले। ऑफिसर जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो डिपार्टमेंट्स होते हैं ना, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं ना, उनको पता चले कि ग्रीवेंसेस जो हैं लोगों की वो कैसी है, ठीक है, क्या ग्रीवेंसेस हैं, कितनी ग्रीवेंसेस हैं, ठीक है, कितनी कंप्लेंट्स आ रही हैं, ठीक है, कितनी शिकायत आ रही है लोगों की। तो ये जो दो पोर्टल है ना, ये अहम रोल निभाएगी किसमें, शाबाश शाबाश, किसमें निभाएगी अहम role, for easy grievance redressal. तो ये किस स्टेट ने लॉन्च की, याद रखना ये हमारे जम्मू एंड कश्मीर के स्टेट में लॉन्च की गई है। किसने लॉन्च की, मनोज सिन्हा ने लॉन्च की थी, ठीक है। कौन सी एप्लीकेशन लॉन्च की थी, शाबाश, सतारक नागरिक एंड डीवीओ पोर्टल, ठीक है, सतारक नागरिक एंड डीवीओ पोर्टल उसने लॉन्च किया था, ठीक है, फॉर इजी ग्रीवेंस रिड्रेसल। हो गया, एक सेकंड एक सेकंड, पढ़ोगे और या इतना ही रखेंगे हम, और भी पढ़ेंगे या इतना ही रखोगे, बोलो जल्दी। चलिए मुझे लगता है कि हम इतना ही पढ़ेंगे। अब देखिए, अब आप ये क्लास जो है ना, ये आप जल्दी से मतलब कंप्लीट करोगे, जल्दी से पढ़ना, ये वाली क्लास आप जल्दी से पढ़ना। उसके बाद हम क्या करेंगे, आपका मैथ का लेक्चर आएगा, ठीक है। आज जो है ना, आज मैं पहले आपकी परसेंटेज जो है ना, परसेंटेज का जो लेक्चर है, परसेंटेज का लेक्चर मैं डालूँगा, वो मैं नहीं पढ़ूँगा, वो उमैर सर पढ़ाएँगे, ठीक है। परसेंटेज का लेक्चर डालूँगा, उसके बाद मैं आपका रेशियो एंड प्रोपोर्शन का लेक्चर डालूँगा, ठीक है। रेशियो एंड प्रोपोर्शन का लेक्चर फिर हम आपको डालेंगे, ठीक है। तो ये बात याद रखना, इस लेक्चर को अच्छे से देखना, पीडीएफ वगैरह आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। ये जो है ना, क्योंकि ये वाली पीडीएफ हमने पेड कोर्स वालों को ऑलरेडी सेल की है, तो अगर हम आपको भी ये देंगे तो वो फिर शोर मचाएँगे, ये प्रॉब्लम होगी हमारे लिए, ठीक है। वरना हम आपको पीडीएफ भी देते। असल में तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री की भी पीडीएफ हमें नहीं देनी थी, फिर हमने सोचा कि आपको मतलब आपकी सिलेक्शन के लिए हमने उतना किया। तो यहाँ पे आप देखोगे, वीडियो को पास करना अच्छे से, फिर नोट करना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।